Maximum attempts to activate uan in a day is exceeded का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। जब आप uan एक्टिवेट करते हैं, यानी कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर को एक्टिवेट करने की कोशिश करते हैं, तो कई बार आप उसमें कुछ गलती कर देते हैं और उसको एक्टिवेट करने की एक सर्टेन लिमिट होती है, यानी कि आप तीन बार ट्राई कर सकते हैं या सात बार, तो उसका एक लिमिट होती है और वो लिमिट जो है आज के लिए आपने कंप्लीट कर ली है, यानी कि आज आप अभी इसे एक्टिवेट नहीं कर पाएंगे। आप या तो हो सकता है कि ये रात को 12 बजे लिमिट रीसेट होती हो या 24 घंटे बाद, तो कल आप इसी समय के बाद एक बार फिर से इसको ट्राई करेंगे तो ये आपका uan एक्टिवेट हो सकता है। और इसके लिए आप एक बार सारी जो चीज़ें आप डाल रहे थे, जो भी इंफॉर्मेशन डाल रहे थे, जो भी क्रेडेंशियल्स डाल रहे थे, उनको एक बार चेक कर लीजिएगा, या जो भी ओटीपी वगैरह जो भी डिटेल आप डाल रहे थे वो सारी सही से चेक करके आप दोबारा ट्राई कीजिएगा कल इस समय के बाद, या रात को 12 बजे के बाद भी हो सकता है कि रीसेट होता हो। तो इसके बाद आप ट्राई करेंगे तो हो जाएगा। आज के लिए आपकी जो डेली लिमिट होती है वो क्रॉस हो चुकी है, इससे ज़्यादा बार आप ट्राई आज के दिन नहीं कर सकते हैं uan को एक्टिवेट करने की। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।